नमस्कार, मैं हूं Yogesh Rana और आइए बात करते हैं Harish Rawat पर। आखिर क्यों Harish Rawat Pushkar Singh Dhami उनके मंत्रियों और अफसरों के बीच में आना चाह रहे हैं? क्योंकि Harish Rawat ने Pushkar Singh Dhami और भाजपा सरकार के मंत्रियों पर अफसरों को धमकाते हुए दिखने का आरोप लगाया है। इसलिए Harish Rawat के अचानक जगह अफसरों के प्रति इस प्रेम को समझना जरूरी है। आइए इस पर बात करते हैं, लेकिन पहले ये देखते हैं कि Pushkar Singh Dhami उनके मंत्री और अफसरों के बीच में चल क्या रहा है, जिस पर Harish Rawat 8-10 दिन तक लगातार लिखने की बात कर रहे हैं। पहली बात, Pushkar Singh Dhami इस बार साफ संकेत दे रहे हैं कि वो अफसरशाही को टाइट करने वाले हैं, वो बड़े फेरबदल की तैयारी में है, क्योंकि कई अधिकारी प्रतिनियुक्ति पर जा रहे हैं। सचिव राधिका झा छुट्टी से वापस लौट आई है। वित्त सचिव अमित नेगी, प्रमुख सचिव आर के सुधांशु, अपर मुख्य सचिव आनंद वर्धन, एस एस मुरुगेसन प्रतिनियुक्ति पर जा रहे हैं। दूसरी बात, हाल ही में Pushkar Singh Dhami के आठों मंत्रियों ने अपने अपने विभागों के अफसरों के साथ मीटिंग की है और माना जा रहा है कि Pushkar Singh Dhami के पिछले कुछ माह के कार्यकाल में खराब प्रदर्शन करने वाले अफसरों पर गाज गिरनी तय है। और तीसरी बात, सुबोध उनियाल ने मंत्री पद संभालते ही कहा था कि भ्रष्ट अफसरों को जबरन रिटायरमेंट देना चाहिए। इस दिशा में उन्होंने काम भी शुरू कर दिया है। विभागीय नियमों का उल्लंघन और भ्रष्टाचार के आरोपों की जांच के दायरे में चल रहे दो आईएफएस अफसरों के जबरन रिटायरमेंट की फाइल सुबोध उनियाल ने मंजूरी देकर मुख्यमंत्री के पास भेज दी है। इन दोनों अफसरों पर अवैध कटान, अवैध निर्माण, भ्रष्टाचार सहित बहुत सारे मामलों के आरोप है, जो कि प्रारंभिक विभागीय जांच में काफी हद तक सही पाए गए हैं। ये दोनों अफसर Harak Singh Rawat के काफी करीबी रहे हैं। और बात को आगे बढ़ाने से पहले एक बात और जान ले, कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में टाइगर सफारी के लिए पेड़ काटने और गेस्ट हाउस के निर्माण का मामला आजकल खूब चर्चा में है, काफी चर्चा में है। और ध्यान में रखना चाहिए कि यह प्रोजेक्ट Harak Singh Rawat का ड्रीम प्रोजेक्ट रहा है। यह मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया है और सुप्रीम कोर्ट ने एक जांच टीम Uttarakhand भेजी है, जो 28 से 30 मार्च के बीच जांच पड़ताल कर वापस भी लौट गई है। न्यूज 18 की एक खबर के मुताबिक chief wild life warden Parag Madhukar Dhakate का कहना है कि जांच टीम को पूरी मदद की जा रही है। खबरों के अनुसार जांच टीम ने अपने निरीक्षण में कई गंभीर अनियमितताएं पाई है। बगैर मंजूरी पेड़ों का कटान, रिजर्व के एरिया में बिना स्वीकृति के कई निर्माण कार्य करवाए गए, बिना स्वीकृति के ही ढिकाला जैसे कोर जोन में आलीशान बंगले बनवा दिए गए। यह सब चिंता की बात है जो कि खबरों में आ रहा है, इसीलिए इसको भी जोड़कर देखा जा रहा है अफसरशाही को टाइट करने, अफसरशाही को दायरे में बांधने की प्रक्रिया से।
अब चौथी बात आपको ध्यान में होगा, मंत्री बनते ही Satpal Maharaj ने बेलगाम अफसरशाही पर लगाम लगाने के लिए एसीआर लिखने का हक मंत्रियों को दिए जाने की वकालत की थी, जिसका समर्थन कई अन्य मंत्रियों ने भी तुरंत किया था। पुष्कर सिंह धामी भी इसके समर्थन में दिखे थे और मंत्रियों को यह अधिकार कैसे दिया जा सकता है, इस पर कमेटी बनाने की बात कही गई थी। एक और बात पर गौर करने की जरूरत है, पुष्कर सिंह धामी ने सभी मंत्रियों को 100 दिन का रोड मैप बनाने के लिए कहा है ताकि क्या-क्या करना है इसको लेकर तस्वीर एकदम से साफ हो सके। उन्होंने खुद अफसरों के साथ बैठक में साफ-साफ कहा कि मैं कोई 5 माह का मुख्यमंत्री इस बार नहीं हूं, ना तो मैं खुद सोऊंगा और ना ही मैं किसी को सोने दूंगा। अब इन्हीं सब बातों पर और इनको लेकर अखबारों में छप रही खबरों को लेकर हरीश रावत ने कई सारे सवाल उठाए। हरीश रावत ने एक ट्वीट किया है, पहले ये देखते हैं कि उन्होंने इस ट्वीट में लिखा क्या है। वो साफ-साफ लिखते हैं, आजकल आप प्रमुख अखबारों समाचार पत्रों को पढ़िए तो हर समाचार पत्र में 2 से 3 खबरें ब्यूरोक्रेसी के बेलगामपन और उसको साधने के लिए माननीय मंत्रीगणों की चेतावनी या उनके द्वारा उठाए जा रहे कदमों को लेकर छप रही है। माननीय मुख्यमंत्री से लेकर मंत्रीगण तक ब्यूरोक्रेसी को इस अंदाज में धमकाते दिखाई दे रहे हैं कि जैसे अब आगे सब चुस्त दुरुस्त हो जाएगा। हरीश रावत ने कई सारे सवाल भी उठाए हैं, जैसे धामी और उनके मंत्रियों को ब्यूरोक्रेसी में अब सारी खामियां नजर आने लगी है और वो भी चुनाव के बाद ही क्यों दिख रही है। पहले भी तो भाजपा की सरकार थी, पहले के 3 मुख्यमंत्री और मंत्री भी तो भाजपा के ही थे, अभी क्यों ऐसा लग रहा है जैसे सब पहले गड़बड़ था और अब सब ठीक होने जा रहा है। अंत में हरीश रावत ने लिखा है, हम भी सरकार के उठाए जा रहे कदमों का इंतजार करते हैं और इस विषय पर मैं 8 से 10 लगातार ट्वीट करने की कोशिश करूंगा ताकि बता सकूं कि खामी कहां पर है। यानी हरीश रावत यह तो मान रहे हैं कि खामी तो है कहीं पर। अब हरीश रावत के हिसाब से खामी कहां पर है वो तो पता लग ही जाने वाली है, क्योंकि वो अगले ट्वीट में इन पर चर्चा करने ही वाले हैं। इसीलिए उन ट्वीट का, हरीश रावत की आगे की बातों का इंतजार करते हैं। लेकिन मेरा एक सवाल है, Uttarakhand का 21 साल में जो विकास हुआ है वो जितना होना था इतना हुआ नहीं है, और क्यों नहीं हुआ है, यह एक सवाल है। अब पुष्कर सिंह धामी और उनके मंत्री किस नीयत से काम कर रहे हैं, वो अफसरशाही को किस मकसद से कसना चाह रहे हैं, यह तो पता चल ही जाना है, क्योंकि जो भी होगा सब सामने आ ही जाना है। सरकार की परफॉर्मेंस तो दिख ही जाने हैं। लेकिन एक बात पर गौर करने की जरूरत है, अमर उजाला अखबार ने खबर छापी है, Uttarakhand पर अगले 3 साल में कर्ज का बोझ 1 लाख करोड़ रुपए के पार पहुंच जाएगा। कर्मचारियों को वेतन तक देने के लिए Uttarakhand सरकार को कर्ज लेना पड़ रहा है और ये कर्ज लेना जारी रखना पड़ेगा। अगर कमाई के साधन नहीं बढ़ाए तो चिंता सारी सीमाओं को पार कर जाएगी। यह Uttarakhand सरकार के आर्थिक हालात है।
इन हालातों से निपटा कैसे जाए, इस दिशा में कभी किसी सरकार ने काम किया नहीं है और कभी किसी अफसर ने इस दिशा में बहुत आगे बढ़कर सरकार की मदद की नहीं है। अब पता नहीं पुष्कर सिंह धामी इन हालातों से पार पा पाएंगे या नहीं पा पाएंगे, मैं इस पर तो अभी कुछ कह नहीं सकता हूं। लेकिन अगर पुष्कर सिंह धामी काम करते हुए दिख रहे हैं तो परिणाम के लिए कुछ तो इंतजार करना ही होगा। लेकिन एक सच यह भी है कि Uttarakhand में अफसरशाही बेलगाम रही है। यह सवाल हर सरकार में उठता रहा है, अखबारों में और मीडिया में इस पर खूब छपता रहा है, लेकिन इसका जवाब कभी आया नहीं है। इसीलिए देखते हरीश रावत अपने आने वाली सोशल मीडिया पोस्ट में क्या लिखते हैं और पुष्कर सिंह धामी जो अफसरशाही को घेरने की, अफसरशाही को लगाम में लाने की कवायद करते दिख रहे, इसका परिणाम क्या निकलकर सामने आता है। हो सकता है तस्वीर कुछ दिनों में थोड़ी बहुत साफ हो जाए। नमस्कार, आप बने रहे मेरे साथ।